आज ही डाउटनेट आप डाउनलोड करें डाउटनेट पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया बस अपने Question की फोटो कीचो उसे Crop करो और तुरंत वीडियो सिलीशन पाओ डाउनलोड नाओ So, Choose the most suitable determiner for the given sentence हमें दिये गए sentence के लिए एक suitable determiner को चूज करना है from the option So, sentence दिया गया है Dash players were fined for swearing at the empire 4 options दिये गए है Option A Another, Option B Both Option C Either और Option D Neither So, यहाँ पे अगर हम इन options को explore करें तो Option A Determiner Another का use किया जाता है जो की refer करता है An additional person और thing को of the same type as one already mentioned और known about One more और अगर हम determiner बोथ को देखें तो बोथ यूज होता है for emphasize to refer to two people to regarded and identify together और अगर हम option C इदर को देखें तो इदर का मतलब होता है One or the other of two people thing और अगर हम option C नीदर को देखें तो नीदर का मीनिंग होता है not the one nor the other यानि की not either तो option B both is the correct option for this sentence च्योंकि both players की बात की गई है पर फांड पर स्वेरिंग अट थी एंपायर तो अमार करेक्ट फॉर्मेशन होगा बात वर फांड फांड पर पर स्वेरिंग अट थी एंपायर सो ओप्शिन बी इस दी करेक्ट ओप्शिन क्लासिक स्टिट्वल से लेके नीट आई आई टी जेही मीन्स और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से जादा स्टुडेंट्स का भरोसा आज ही डाउनलोड करें डाउटने टाप या वाच्साप कीजिए अपने डाउट आच चारसो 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 पर